दोस्तों नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल hindi ki bindi पर। आइए आज कुछ नई चीज़ सीखते हैं हिंदी भाषा, हिंदी साहित्य, हिंदी व्याकरण में।
विद्यार्थियों, आज की वीडियो हम बना रहे हैं कक्षा 8 की पाठ्यपुस्तक हिंदी की बसंत के कच्चा चिट्ठा पाठ से। ये कामतानाथ ने लिखा है, कहानी है ये। और ये कच्चा चिट्ठा कहानी का वाचन हम कुछ कर चुके हैं, शेष जो बच रहा है कुछ वो इस वीडियो में हम पूरा करेंगे। हमने बताया कि बदलू के पास जा कर के लेखक को या जो भी बच्चा है उसको अच्छा लगता, वो अपने मामा के यहाँ रहता। बदलू उसे जब उसकी गाय दूध देती तो मलाई भी देता और साथ-साथ उसको लाख की गोलियाँ बना करके देता और लाख की गोलियाँ ज़्यादा अच्छी लगती थी। तो हम आगे शुरू करते हैं। उससे पहले रिक्वेस्ट ये है कि यदि आपने hindi ki bindi channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि कोई वीडियो मिस ना कर पाएँ। आइए शुरू करते हैं। मैं बहुधा हर गर्मी की छुट्टी में अपने मामा के यहाँ चला जाता और एक आध महीने वहाँ रहकर स्कूल खुलने के समय तक वापस आ जाता। ये सामान्यतः लगभग भारतीय परिवेश में ही क्या मुझे लगता है विश्व भर में होता है कि अक्सर छुट्टियों के समय में बच्चे मामा के, बुआ के, फूफा के अक्सर जाते हैं, मामा के अधिक जाते हैं। और उसके पीछे दूसरे लॉजिक भी होते हैं। पहले तो अभी तो क्या है कि इस ज़माने में बहुत सारे संसाधन हो गए हैं घूमने के, समय पास करने के। लोग स्पेशल घूमने भी जाते हैं कहीं-कहीं, लेकिन पहले कोई इस तरह की स्थितियाँ थी नहीं, तो लोग मामा के, बुआ के, फूफा के जाने का मतलब यह है एक तरह से पर्यटन स्थल पर जा रहे हैं और मस्ती होती थी, सब काम होते थे। और एक आध महीना वहाँ रुक कर रहकर स्कूल खुलने के समय तक वापस आ जाता। परंतु 2-3 बार ही मैं अपने मामा के यहाँ गया होऊंगा, तभी मेरे पिता की एक दूर के शहर में बदली हो गई और एक लंबी अवधि तक मैं अपने मामा के गांव न जा सका। तब लगभग 8-10 वर्षों के बाद जब मैं वहाँ गया तो इतना बड़ा हो चुका था कि लाख की गोलियों में मेरी रुचि नहीं रह गई थी। यानी कि अब वो बहुत समय बाद जा रहे हैं तो सामान्य सी बात है, उम्र के अंतराल के साथ रुचियाँ बदल बदलती रहती हैं। या ये भी कहना चाहते हैं लेखक, जैसे ही जैसे आप बालक से किशोर और किशोर से युवावस्था में आते हो तो आपके शौक, आपकी रुचियाँ, आपका मानसिक स्तर, शारीरिक स्तर सब बदलता है। तो स्वाभाविक रूप से वो कह रहे हैं लाख की चूड़ियों में मेरा इंटरेस्ट अब नहीं रहा था। अतः गांव में होते हुए भी कई दिनों तक मुझे बदलू का ध्यान नहीं आया।
इस बीच मैंने देखा कि गांव में लगभग सभी स्त्रियां कांच की चूड़ियां पहने हैं, यानी कि अब प्रचलन धीरे धीरे वहाँ बदल गया, सब लाख के बजाय कांच की चूड़ियां पहनने लगी हैं। विरले ही हाथों में मैंने लाख की चूड़ियाँ देखी, यानी कोई कोई किसी किसी हाथ में ही। तब एक दिन सहसा मुझे बदलू का ध्यान आया, जब चूड़ियाँ देखी तो याद आ गया तुरंत। बात यह हुई कि बरसात में मेरे मामा की छोटी लड़की आंगन में फिसल कर गिर पड़ी और उसके हाथ की कांच की चूड़ी टूटकर उसकी कलाई में घुस गई और उससे खून बहने लगा। मेरे मामा उस समय घर पर न थे, मुझे ही उसकी मरहम पट्टी करनी पड़ी। तभी सहसा मुझे बदलू का ध्यान आया और मैंने सोचा कि उससे मिल आऊँ। अतः शाम को मैं घूमते घूमते उसके घर चला गया। बदलू वहीं चबूतरे पर नीम के नीचे एक खाट पर लेटा था। देखिए, घटना किसी घटना से याद आती है, बात किसी बात से याद आती है। तो संयोग से उनकी जो बहन है, मामा की लड़की, वो फिसल के गिर गई, वो चूड़ी हाथ में गिर लग गई, तो उसकी दवा पट्टी करी। उस समय उनको याद आ गया बदलू जिसके पास अक्सर मैं जाता था, अच्छा लगता था। तो शाम को उनके पास चले गए। बदलू अपना कार्य जैसे करता था वैसे ही कर रहा है चबूतरे पर बैठकर। नमस्ते बदलू काका, मैंने कहा। नमस्ते भैया, उसने मेरी नमस्ते का उत्तर दिया और उठकर खाट पर बैठ गया। परंतु उसने मुझे पहचाना नहीं और देर तक मेरी ओर निहारता रहा, यानी कि देखता रहा, निहारता रहा, पहचान नहीं पाया, इसलिए बहुत सहज भाव से उत्तर दिया नमस्ते। पहचान जाता तो फिर वो इसने अधिक प्रगाढ़ हो जाता। मैं हूँ जनार्दन काका, मैं हूँ जनार्दन काका, आपके पास से गोलियाँ बनवा कर ले जाता था, मैंने अपना परिचय दिया। बदलू फिर भी चुप रहा, मानो वह अपने स्मृति पटल पर अतीत के चित्र उतार रहा हो, और तब वह एकदम बोल पड़ा, आओ आओ लल्ला बैठो, बहुत दिन बाद आए, गांव आए हो। तब जैसी पहचान लिया बदलू ने, तो वही आत्मीयता, वही स्नेह, और जो संबोधन उनके लिए करते थे वही संबोधन कि बहुत दिनों बाद आए हो। हाँ, इधर आना ही नहीं हो सका काका, मैंने चारपाई पर बैठते हुए उत्तर दिया। कुछ देर फिर शांति रही, फिर इधर उधर दृष्टि दौड़ाई, न तो मुझे उसकी मचिया ही नजर आई, न ही भट्टी, अर्थात लाख की चूड़ियाँ बनाने का काम जो करते थे, भट्टी अब दिख नहीं रही, और जिस पर बैठते थे मचिया, छोटी चारपाई, वो भी नहीं है। आजकल काम नहीं करते काका, मैंने पूछा। नहीं लल्ला, काम तो कई साल से बंद है। मेरी बनाई हुई चूड़ियाँ कोई पूछे तब तो। गांव-गांव में कांच का प्रचार हो गया है। वह कुछ देर चुप रहा, फिर बोला, मशीन युग है ना यह लल्ला, अब काम मशीन से होता है, खेत भी मशीन से जोते जाते हैं, और फिर तो सुंदरता कांच की चूड़ियों में होती है, लाख में कहाँ संभव। अब देखिए, यहाँ पर लेखक ने बहुत सारी बातें कह दी हैं। सबसे पहली बात तो यह है चीज़ें बदल गई हैं। दूसरी बात यह है कि आधुनिक युग में मशीनीकरण इतना प्रभावी हो गया है कि आदमी का मूल्य वहाँ पर कम हो गया है। हाँ, तो वो मशीनों के कारण सब चीज़ें बन रही है। और दूसरा क्या है, वस्तु सुंदर होनी चाहिए, टिकाऊ भले ही ना हो। तो और कांच की चूड़ियाँ हैं, उसमें फिनिशिंग ज़्यादा आती है, उसमें अधिक सौंदर्य झलकता है और मशीनों से बनती है तो बहुत सारे डिज़ाइन बनाए जा सकते हैं। तो ये एक उसकी व्यवस्था है। ग्रामीण परिवेश में इस तरह से मशीनों के पहुंचने से एक तरह से व्यक्तियों का रोज़गार भी छिना है। लेकिन कांच बड़ा खतरनाक होता है, बड़ी जल्दी टूट जाता है, मैंने कहा, क्योंकि अभी अभी वो देख के आए स्थिति। नाजुक तो फिर होता ही है लला, कहते कहते उसे खांसी आ गई और वह देर तक खांसता रहा। यानी कि अब उसकी उम्र अधिक हो गई, बीमार भी होने लगा, यहाँ पर ये पता लग रहा है। मुझे लगा उसे दमा है, अवस्था के साथ साथ उसका शरीर ढल चुका था। उसके हाथों पर और माथे पर नसें उभर आई थी। जाने कैसे उसने मेरी शंका भाप ली और बोला, दमा नहीं है मुझे, फसली खांसी है, यही महीने दो महीने से आ रही है, दस पंद्रह दिन में ठीक हो जाएगी। यानी कि जैसा उन्होंने अनुमान लगाया कि इनको दमा है, लेकिन उन्होंने ठीक अनुमान लगा करके कहा कि मुझे दमा नहीं है, सामान्य खांसी है। मैं चुप रहा, मुझे लगा उसके अंदर कोई बहुत बड़ी व्यथा छिपी है। मैं देर तक सोचता रहा कि इस मशीन युग ने कितने हाथ काट दिए हैं। कुछ देर फिर शांति रही, जो मुझे अच्छी नहीं लगी। अब यहाँ पर वही बात स्पष्ट हो रही है कि मशीनी युग ने हाथ काट दिए मतलब एक तरह से लोगों को बेरोज़गार कर दिया है। जो लोग अपना छोटा मोटा काम करते थे, मशीनों ने उनको एक तरह से व्यर्थ कर दिया, बेरोज़गार कर दिया। आम की फसल अब कैसी है काका? कुछ देर पश्चात मैंने बात का विषय बदलते हुए पूछा। अच्छी है लला, बहुत अच्छी है, उसने लहक कर उत्तर दिया और अंदर अपनी बेटी को आवाज़ दी, अरे रज्जो, लल्ला के लिए आम तो ले आ। फिर मेरी ओर मुखातिब होकर बोला, यानी कि मेरी ओर देख करके, माफ़ करना लल्ला, तुम्हें आम खिलाना भूल गया था। नहीं नहीं काका, आम तो इस साल बहुत खाए हैं। वाह वाह, बिना आम खिलाए कैसे जा जाने दूंगा तुमको। यानी कि वो सामान्य बातचीत में भूल गए। अक्सर ऐसा होता तो वो आते थे, आम खिलाते थे, मलाई खिलाते थे, ये सब होता था। मैं चुप हो गया। मुझे वे दिन याद हो आए जब वह मेरे लिए मलाई बचा कर रखता था। गाय तो अच्छी है ना काका, मैंने पूछा। गाय कहाँ है लला? दो साल हुए बेच दी, कहाँ से खिलाता। यानी कि उसके पास पैसे नहीं थे, धन नहीं था। गाय को खिलाने के लिए चारा चाहिए, उसके लिए पैसे होंगे तभी चारा खरीद पाएगा वो। इतने में रज्जो उसकी बेटी अंदर से एक डलिया में ढेर से आम ले आई। यह तो बहुत है काका, इतने कहाँ खा पाऊँगा, मैंने कहा। वाह वाह, वह हंस पड़ा। शहरी ठहरे ने, मैं तुम्हारी उम्र का था तो इसके चौगुने आम एक बखत में खा जाता था। एक बखत यानी कि एक समय में। ये होता है ग्रामीण परिवेश में लोग शारीरिक मेहनत अधिक करते हैं तो कुछ थोड़ा खाते भी अधिक हैं। शहर में थोड़ा कम परिवेश ऐसा होता है, इसमें परिश्रम कम होता है, खाना कम खाते हैं और दूसरा डाइट वगैरह का ध्यान रखते हुए भी कम खाते हैं। तो वो कह रहे हैं मैं तुम्हारे उम्र का था तो बहुत ज़्यादा खा जाता था, तुम तो कुछ भी नहीं खा रहे हो। एक तरह से परिहास भी है। आप लोगों की बात और है, मैंने उत्तर दिया। अच्छा बेटी लल्ला को चार पांच आम छांट कर दो, सिंदूरी वाले देना, यानी कि जो ज़्यादा पके हुए हैं, ज़्यादा मीठे हों। देखो लल्ला कैसे हैं, इसी साल ये पेड़ तैयार हुआ है, उसके आम है ये। रज्जो ने चार पांच आम अंजुली में लेकर मेरी ओर बढ़ा दिए। आम लेने के लिए मैंने हाथ बढ़ाया तो मेरी निगाह एक क्षण के लिए उसके हाथों पर ठिठक गई। गोरी गोरी कलाइयों पर लाख की चूड़ियाँ बहुत ही फब रही थी। यानी कि बदलू की बेटी ने लाख की चूड़ियाँ पहनी थी, चूँकि उसके पास इतने पैसे नहीं थे, अतः वो कांच की चूड़ियाँ कैसे खरीद के पहनाता अपनी बिटिया को। लेकिन बहुत सुंदर फब रही थी, यानी कि सुंदर लग रही थी, बहुत ही सुंदर विशिष्ट लग रही थी। बदलू ने मेरी दृष्टि देख ली और बोल पड़ा, यही आखिरी जोड़ा बनाया था जमींदार साहब की बेटी के विवाह पर। विवाह के लिए चूड़ियाँ बनाई थी विशेष ये। दस आने पैसे मुझको दे रहे थे, मैंने जोड़ा नहीं दिया, कहा शहर से ले आओ। मैंने आम ले लिए और खाकर थोड़ी देर पश्चात चला आया। मुझे प्रसन्नता हुई कि बदलू ने हार कर भी हार नहीं मानी थी। उसका व्यक्तित्व कांच की चूड़ियों जैसा न था कि आसानी से टूट जाए। यहाँ लेखक कामतानाथ जी बिल्कुल कहानी के अंत में एक विशिष्ट बात कहते हैं कि उसका व्यक्तित्व कांच की चूड़ियों जैसा न था जो आसानी से टूट जाए। यानी कि प्रतीकात्मक रूप से लेखक बात कह रहा है, कांच की चूड़ियाँ एक तरह से आसानी से टूटने वाला व्यक्तित्व है और लाख की चूड़ियाँ संघर्ष करने वाला, हार नहीं मानने वाला। तो ऐसे ही बदलू ने भी हार नहीं मानी थी, वो अपना काम लगातार कर रहा था, लेकिन अब धीमी गति से कर रहा था और दूसरा लाख की चूड़ियाँ न सही, दूसरा कुछ काम कर रहा था। तो विद्यार्थियों, ये था आज का पाठ। आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। आशा करते हैं आप अच्छे समझ पाए होंगे, पढ़ पाए होंगे। वीडियो आपने पूरी देखी, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपके मन में कोई सवाल है, कोई जिज्ञासा है, कोई प्रश्न है तो आप पूछिए, हम उसका समाधान करेंगे और अगली वीडियो में हम उसके प्रश्नों के उत्तरों को लेकर के वीडियो बनाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।